हिंदुधर्म में सावन के महीने को बेहर पवित्र महीना माना गया है। प्रकार जोशी बताते हैं कि सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है। इसमें धन बैभाव कई प्रकार की भोलेनाथ ऐसे हैं कि कोई भी फल तुरंत दे देते हैं। इसमें शोंबार ब्रत जो हैं कम 21 वर्ष तक करने चाहिए। यदि इतना संभाव नहीं तो बार वर्ष तक करें। इसके अत्रिक्ते दी इतना भी संभाव नहीं है तो कम शेकम 16 शोंबार के वर्ष करने चाहिए। शोंबार जो है शावन के महने से ही प्रारंब ये वर्ष किये जाते हैं। क्योंकि शावन का महिने ही भग्बान भोलियौनास को संभ्रपित है। पार्थि पूजन, शिवार्षन, जितने भी महामर्त्यों जाइप मंत्रों का अज्जापादी यह शावन के महने में होते हैं और शोमबार बहगवान भोले संकर का पिरीवार है बहपने समर्पित है यह बार इंदुबाशरे कहा गया है शोंबार को चंद्रबार या इंदुबाशरे कहा गया है अले इसको बुल पश्वर को इसके नियम में जहाँ कि प्राता ब्रह्म मौोर्थ में उठकर इस Farm and Sh Ben तो घर में ही जो इसनान का जल है उसमें जड़ा गंगा जल मिलाके इसनान करें तदो प्रांत भगवान किसी शिव मंदिर में जाके भगवान भोले नात का शोड़ शोपचार पूजन करें उनको कच्छा दूथ गाए का दूथ चड़ाएं और जल जो है गंगा जल ये जो है तो 108 बिल्लपत्र चड़ाएं उन्हें और जो है इस तरीके से बिदिविधान से शोड़ शोपचार क्योंकि क्वारी कञ्याओं के लिए ही नहीं हर किसी के लिए ये बहुत महत्वपोण है किसी व्यक्ते को धन आदी की समस्या हो रही है धन नहीं रुक रहा है उसके के लिए भी क्योंकि भोले नाथ जो हैं तुर्म तफाल देने वाले हैं इनमें हर परकार की उन्हें की मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले होते हैं जैनिताल से तनुश पांडे की रपोर्ट